Ram Bulawa Bhejiya दिया कबीरा रोए, जो सुख साधु संग में सो बैकुंठ ना होए। राम का बुलावा तो सुख का कारक होना चाहिए और वो भी कबीर दास जैसे संत के लिए, पर वो रो उठते हैं क्योंकि उनका मानना है कि वो सच्चे संतों की अहमियत जानते हैं जिसे उनके प्रेम में बांध लिया गया है, जो उनके साथ रहकर हर परिस्थिति में आनंद मग्न हो। ऐसे व्यक्ति को स्वयं भगवान विष्णु भी अपने लोक बैकुंठ में लेने के लिए आए तो उसे वह फीका लगेगा, क्योंकि जो सुख सच्चे संतों के संग में है वो बैकुंठ में भी नहीं है। जोरदार तालियां हो जाए आचार्य प्रशांत जी के लिए, जो कि लेखक हैं, अद्वैत शिक्षक हैं। तालियों में कमी नहीं होनी चाहिए क्योंकि बहुत दूर से ये तमाम, अ, मान्य जो है हमारे बीच उपस्थित रहते हैं, लंबा सफर तय करके आते हैं सिर्फ आप लोगों से रूबरू होने के लिए। सबसे पहला सवाल, क्योंकि पूरा माहौल जो इस वक्त आचार्य प्रशांत जी राममय हो गया है, ऐसे में राम को आप किस तरीके से देखते हैं? वो सगुण है या निर्गुण है? आपके मन में राम की क्या छवि है?
निर्गुण सगुण दऊ से न्यारा, कहें कबीर सो राम हमारा। न न निर्गुण है न सगुण है। निर्गुण भी हम कहेंगे तो उन्हें अपने मन की कोई बात बना लेंगे, अपनी छवियों में कैद कर लेंगे, और सगुण कहेंगे तब तो हमने उनकी छवि खड़ी करी दी। न निर्गुण न सगुण, निर्गुण सगुण दो से न्यारा, दोनों से अलग हैं। तो राम क्या है, इसके लिए आपको हम ले चलते हैं उपनिषदों की ओर। हम्म, मुक्तिका उपनिषद। मुक्तिका उपनिषद आरंभ होता है, हनुमान जी श्री राम से कह रहे हैं कि जीवन भर आपकी सेवा में लगा रहा और आपकी देह देखी है, आपका शरीर देखा है, आपकी लीलाएं देखी हैं, अब मुझे अपना वो स्वरूप बताइए जो उच्चतम है, सत्य है, असली है और मुक्तिदायक है। हम्म? तो पहला अध्याय और सातवां श्लोक मुक्तिका उपनिषद का। और क्या कहते हैं राम? कहते हैं कि हे हनुमान, अगर तुम मेरी सच्चाई जानना चाहते हो तो सुनो, और अब इसे बहुत ध्यान से सुनिएगा कि श्री राम की सच्चाई क्या है। कहते हैं मेरी सच्चाई जानना चाहते हो तो सुनो, मैं वेदांत में वास करता हूं। कहते हैं जो सचमुच मुझे जानने के इच्छुक होंगे वो वेदांत की ओर आएंगे, नहीं तो मेरे चार तल हैं, मेरे चार प्रकार हैं। ये बात मैं आगे संतों ने और ज़्यादा उसको विस्तृत रूप से बताया। बोले मेरे चार प्रकार हैं, ज़्यादातर लोग जो नीचे के तीन तल हैं उसी में आरंभ करके रुक जाते हैं। पर
ये चार प्रकार क्या हैं, इसको थोड़ा विस्तार से बताइए, क्योंकि
<laughs> बहुत बढ़िया। और आभार आपका कि
क्योंकि हर किसी की परिकल्पना आचार्य प्रशांत जी भगवान की अलग होती है और यही वजह है कि भगवान अलग-अलग रूप में पूजे जाते हैं।
सब
कई लोग मूर्ति पूजा में विश्वास रखते हैं, कई लोग कहते हैं कि हर कण में, हर पत्थर में, हर जगह भगवान है।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो एक आस्तिक और नास्तिक दोनों को सही या फिर गलत की श्रेणी में नहीं डाला जा सकता है। क्या आप इस बात से पूरी तरह से सहमत हैं या फिर नहीं?
ठीक है, बढ़िया। और मुझे फिर से याद दिलाइएगा आस्तिक नास्तिक पर जो चार राम हैं उनके बाद आएंगे, इसके बाद मुझे याद दिलाइएगा। तो ये चार राम कौन हैं? श्री राम तो हनुमान जी से कहते हैं कि मैं वेदांत में वास करता हूं और वही मेरा सच्चा और उच्चतम रूप है, जो सचमुच मुझे पाना चाहते हो वेदांत की ओर आए। ये मुक्तिका उपनिषद है। अब ये चार राम कौन हैं? तो चार राम हैं जगत में, तीन राम व्यवहार, हम्म, चौथे राम में सार है, ताका करो विचार।
वाह,
तो जो तीन राम हैं, व्यवहार माने जो हमारा आम कर्म है, जो व्यवहृत होता है, आचरण है, उसमें हम नीचे के तीन रामों में ही सीमित रह जाते हैं।
आचरण है,
लेकिन आ, संतों ने कहा है कि चौथे राम में सार है, उनका करो विचार। सार, असलियत, सच्चाई, मुक्ति, तो चौथे राम में है, विचार उनका ही करना चाहिए। अब ये चौथे राम कौन है? हुँ? तो एक राम दशरथ घर डोले। ज्यादातर लोग वहीं से शुरुआत करते हैं कि दशरथ के घर में जो बाल राम हैं, वो वहीं से शुरुआत करते हैं। और शुरुआत करना अच्छी बात है, पर वो वहीं पर रुक भी जाते हैं। तो कहते हैं जो पहले राम है, एक राम दशरथ घर डोले, एक राम घट घट से बोले। अब ये दूसरे तल के राम हो गए। एक राम घट घट में बोले, मतलब प्रत्येक व्यक्ति के भीतर से जो चेतना बोल रही है वो दूसरे राम है। पहले राम कौन हुए जो दशरथ घर डोले, जो आप उनको देह रूप में देखो, जैसे आप देखते हो ना कि बाल स्वरूप या कोई भी स्वरूप, व्यक्ति, व्यक्तित्व के तौर पे उनको देखना एकदम आरंभिक बात है।
बाल स्वरूप में, जैसी मूर्ति की pran pratishtha की जा रही है वही।
बिल्कुल, वो बिल्कुल आरंभिक बात है कि शुरुआत वहां से करी जाती है। वो पहले राम है। फिर दूसरे राम कौन है? दूजे राम घट घट से बोले। घट माने ये शरीर, माने व्यक्ति। दूसरे राम वो चेतना है जो प्रत्येक व्यक्ति से बोलती है, जो वैयक्तिक चेतना है, पर्सनल कॉन्शियसनेस, वो दूसरे राम है। और तीजे राम का सकल पसारा, वो तीजे नहीं बोलते, कहते एक राम का सकल पसारा, तीसरे राम है। उन जो ये पूरा विस्तार है, हम्म, जिसको हम कहते हैं the I tendency itself, अहम वृत्ति, वो तीसरे राम है। और कहते हैं लेकिन जो असली राम है वो इन तीनों से अलग हैं, न्यारे हैं। और चौथा राम है सबसे न्यारा। एक राम दशरथ घर डोले, एक राम घट घट से बोले, एक राम का सकल पसारा, और चौथा राम है सबसे न्यारा। यही जो चौथे राम हैं, इन्हीं तक जाने के लिए श्री राम जी ने हनुमान जी को आदेश दिया कि अगर तुम सचमुच मुझे पाना चाहते हो तो जो चौथे राम हैं यही मुक्तिदाता हैं, यही सत्य हैं, तुम इन तक जाओ।
तो चौथे राम तक पहुंच ही नहीं पाते हैं ज्यादातर लोग।
चौथे राम तक तो बात पहुंचनी बहुत ज़रूरी है और वही काम हम दिन रात करने की कोशिश भी करते रहते हैं। चौथे राम, जैसा मैंने कहा, वेदांत में है। स्वयं श्री राम ने कहा मैं वेदांत में वास करता हूँ, मैं वेदांत में वास करता हूँ। तो चौथे राम तो वेदांत में ही मिलेंगे और जो सचमुच श्री राम के प्रेमी हों उन्हें वेदांत की ओर जाना ही पड़ेगा। जाए बिना हम जो शिखर है वहाँ तक नहीं पहुँच सकते।
आचार्य प्रशांत जी, अ, सिर्फ जो लोग निमंत्रण पा चुके हैं वो 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा देख पाएंगे और बहुत सारे लोग टेलीविजन के माध्यम से देखेंगे। लेकिन, अ, अब से कुछ दिन पहले से ही जो माहौल इस वक्त अयोध्या में है, हर कोई उसका साक्षी बनना चाहता है, हर कोई 22 जनवरी को वहां पर मौजूद रहना चाहता है और जो लोग नहीं पहुंच पा रहे हैं उनके मन में अफसोस है। बतौर हिंदू अगर आपके मन में एक आस्था है तो आप उस दिन स्वयं उस चीज के साक्षी बनना चाहते हैं। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो क्या आपको दुखी होना चाहिए?
आ, दुखी नहीं होना चाहिए, बल्कि और ऊंचाई पर जाने की कोशिश करनी चाहिए। कैसे? जो लोग राम मंदिर के साक्षी नहीं हो पा रहे या जो पहले राम हैं, हाँ, उस तल तक नहीं पहुंच पा रहे, उनके लिए ज्ञानियों ने क्या कहा है? उनके लिए कहा है घट-घट राम बसत है भाई, ज्ञान बिन नहीं देत दिखाई। कि राम तो हर जगह है, हर व्यक्ति में है, तुम्हें ज्ञान नहीं है इसलिए दिखाई नहीं दे रहे। तो अगर आप किसी विशेष स्थल पर नहीं भी पहुंच पा रहे हो तो इतना दुखी मत हो। हम्म? आत्म ज्ञान जे ही घट होई, आत्म राम को चीन्हे सोई। तुम आत्मज्ञान की तरफ चले जाओ, राम तुम्हारे भीतर ही हैं। हम्म? राम तुम्हारे भीतर ही हैं और हर जगह हैं। ज्ञान की कमी के कारण तुम्हें दिखाई नहीं दे रहे। तुम्हें कमी फिर यात्रा की नहीं है, फिर तुम्हें कमी स्वयं को न जानने की, आत्मज्ञान। किसी साधारण ज्ञान की बात नहीं करिए। कहा जब आत्मज्ञान होता है तो आत्मराम भी दिखाई दे जाते हैं। और देखिए, धर्म का पूरा क्षेत्र आत्मज्ञान के लिए ही है, स्वयं को जानने के लिए ही है। और ज्ञानियों ने भी, संतों ने भी बार-बार यही कहा है, आत्मज्ञान जेही घट होई और आत्म राम को चीन्हे सोई, घट घट राम बसत है भाई और ज्ञान बिना नहीं देत दिखाई। तो वो यही कह रहे हैं कि भाई तुम क्यों परेशान हो रहे हो। इसको और भी बहुत तरीकों से उन्होंने कहा है। हम्म? कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढत बन माही, ऐसे ही घट घट राम है और दुनिया जानत नाही। तो अरे जिनको तुम खोज रहे हो वो तुम्हारे भीतर ही वास करते हैं, और अगर स्वयं में नहीं पा रहे तो कहीं भी नहीं पाओगे। जैसे जो कस्तूरी मृग है ना, उसकी जो पूरी बात चलती है, हाँ, उसके भीतर ही वो चीज़ है जिसके लिए वो जीवन भर भटकता है, पर जहाँ है वहाँ नहीं कभी देखता, और वहाँ नहीं देखेगा तो भटकता रह जाएगा, पाएगा कुछ नहीं।
वो नाभि में।
तो वैसे ही घट घट राम है दुनिया <laughs> जानत नहीं। तो खोजना तो वहीं पड़ेगा, बाकी कहीं खोजने से शुरुआत हो सकती है, अंत नहीं हो सकता।
आचार्य प्रशांत जी, बहुत सारे संतों ने, बहुत सारे धर्माचार्यों ने कहा कि आ, क्योंकि मंदिर का निर्माण पूर्ण नहीं हुआ है इसीलिए pran pratishtha नहीं होनी चाहिए थी। आपके व्यक्तिगत विचार इस पर क्या है?
देखिए, इस पर मेरा कोई विचार नहीं है, क्योंकि जैसा मैंने अभी तक आपसे कहा, मेरे लिए तो मंदिर का आशय होता है हर वो स्थान जहाँ पर जा कर के मन बिल्कुल शुद्ध हो जाए। तो जहाँ मन शुद्ध हो जाए वही जगह मंदिर है, और सबसे महत्वपूर्ण तो भीतर का मंदिर होता है। मन को मंदिर बनाना ही सबसे ज़रूरी बात है। हम्म? तो मन मंदिर बन गया तो जीवन सार्थक है, और मन मंदिर नहीं बना तो जीवन निरर्थक है। इसमें मैं तो बस इतना ही कहता हूँ।
तो उनका उनका मन मंदिर क्यों नहीं बन पा रहा है जिन राजनेताओं को न्योता भेजा गया और उन्होंने ये कह के न्योता स्वीकार नहीं किया कि एक राजनीतिक इवेंट है ये?
अपनी वो जाने। देखिए, बहुतों को ये लगता है कि किसी जगह में कुछ खास है और खास होने के नाते बहुत लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं, और जो नहीं पहुँचते उनका भी तर्क वही है, बस विपरीत दिशा में काम कर रहा है। वो कह रहे हैं हम नहीं पहुँचेंगे, उनके पास अपने कुछ तर्क होंगे। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि जितने भी तर्क जितने भी तरह के लोगों के पास हैं, अगर वो आत्मज्ञान जनित नहीं है तो कुतर्क है। कोई तर्क काम नहीं करता अगर वो ज्ञान के आधार से खड़ा नहीं हो रहा है। और अभी मीडिया में जो बहसें चल रही हैं इस तरफ से उस तरफ से हर तरफ से, उनमें आत्मज्ञान कहीं पर भी नहीं है। तो कोई इधर को जाए, कोई इधर को जाए, कोई उधर को, कोई उधर को, कोई विशेष अंतर है नहीं किसी में, सब एक ही तरह के चल रहे हैं।
नहीं, आजकल हमने अपने कवरेज में भी देखा छोटे छोटे बच्चे राम की चौपाइयाँ, राम से जुड़ी धुन सब कंठस्थ करके वहां पर पहुंच रहे हैं। बच्चों में शुरू से ही उनके मन मस्तिष्क में भगवान के लिए भाव लाना और उनके लिए एक आस्था जगाना, ये एक सीमा तक आप इसे सही मानते हैं या फिर ये होना चाहिए क्योंकि ये एक हमारी परंपरा है, ये एक रीति रिवाज है जिससे हर बच्चा वाकिफ होना चाहिए?
देखिए, बच्चे व्यर्थ के गीत रट लें, इससे तो कहीं बेहतर है कि वो राम भजें। बहुत अच्छा है ये, ठीक है, क्योंकि बच्चे का मन जो है ना वो एक सोख्ते की तरह होता है। बहुत बार मैं बोला करता हूँ, स्पॉन्ज की तरह होता होता है। वो अपना सोखने के लिए तो तैयार रहता ही है, उसको आप अगर ये नहीं देंगे तो वो इस चीज़ को सोख लेगा। तो ये तो अच्छी बात है कि बच्चे राम भज रहे हैं, पर यहाँ से फिर कहूँगा अधिक से अधिक शुरुआत हो सकती है, अंत नहीं हो सकता। अब बच्चा जो भज रहा है उसको अगर उसका अर्थ पता ही नहीं है तो तोता बन रहा है ना। अब लोग भी चाहिए जो उसे उसका वास्तविक अर्थ समझा सकें, उसे रामत्व की तरफ भेज सकें। नहीं तो क्या होगा कि उसकी बुद्धि कुंठ हो जाएगी बच्चे की, वो जिंदगी भर के लिए ये सोच लेगा कि रटने से ही तो सम्मान मिल जाता है ना। दूसरी बात एक और समझनी ज़रूरी है, आपने भाव शब्द का उपयोग करा। देखिए, भक्ति प्रेम से संबंधित होती है, भाव से नहीं। हम बहुत बार सोच लेते हैं और लोक संस्कृति में ऐसा बहुत बार कह भी दिया जाता है और बड़ी माननीय जगहों से कई बार कह दिया जाता है कि भक्ति तो भाव है, भक्ति तो भाव, भक्ति भाव नहीं है, भाव मार्ग नहीं होता, प्रेम मार्ग होता है। भक्ति प्रेम है और प्रेम में और भाव में बड़ा अंतर होता है। लव में और इमोशन में बहुत अंतर होता है, बहुत अंतर होता है। हम्म, भाव तो बड़े अज्ञान से भी आ सकता है, भाव तो एक मूर्छा में भी आ सकता है। चेतना बेहोश पड़ी हो, भाव तो तब भी उठ सकता है। भाव की बात नहीं होती, प्रेम की बात होती है। और हम अक्सर प्रेम को भी एक भावना समझ लेते हैं, प्रेम भावना नहीं होता, प्रेम भावना से बहुत आगे की बात होता है। तो जो भक्ति मार्ग है वो प्रेम का मार्ग है। तो बच्चे को हमें प्रेम तक ले जाना है, मात्र भाव तक नहीं। बच्चे को आप भाव तक ले जाएंगे तो वो अपनी निचली वृत्तियों का जीवन भर गुलाम होकर रह जाएगा, इमोशनल हो जाएगा। और ये जो इमोशनल रिएक्टिविटी होती है, हम्म, भावनात्मक प्रतिक्रियात्मकता, ये जिंदगी का बोझ और जहर जैसी बन जाती है कि किसी ने कुछ करा और मैं तुरंत भावुक हो गया, और जब आप भावुक हो जाते हो तो उसमें कुछ प्रतिक्रिया भी कर देते हो और उसी से फिर दुनिया भर के सारे फसाद होते हैं। तो उससे हमें बचना है, हमें प्रेम सीखना है। प्रेम और भाव एक बात नहीं होते। प्रेम में चेतना की ऊंचाई होती है और भाव तो बिना चेतना के भी आ सकता है।
प्रेम और भाव अलग-अलग है। तो जो 22 जनवरी को उमड़ रहा है लोगों के मन में, वो प्रेम है, भाव है या फिर कुछ और है?
हमारी कोशिश है सब में प्रेम जागृत हो, इसीलिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ। और अगर हम कोशिश कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि लोगों में प्रेम जागृत हो, इसका मतलब ये है कि प्रेम तक पहुंचना तो अभी बाकी है ना।
राम मंदिर का निर्माण, pran pratishtha का होना 22 जनवरी को, ये सब कुछ अब मथुरा और काशी से भी जोड़कर देखा जा रहा है, क्योंकि दोनों ही मामले कोर्ट में चल रहे हैं। ऐसे में जो तमाम आक्रांताएं जिनका जिक्र होता है और कहा जाता है कि उन्होंने इन मंदिरों पर कब्जा किया, और वो तमाम राजनीतिक स्टेटमेंट्स जो आते हैं, आपको लगता है नहीं कि भगवान को इससे अछूता रखना चाहिए और कहीं ना कहीं इससे जो आम जन जागरण की भावनाएं हैं अपने अपने श्रद्धा जन को लेकर या फिर अपने अपने भगवान को लेकर, वो कहीं ना कहीं प्रभावित होती हैं और लोग बट जाते हैं?
देखिए, आप अगर आज के भारत को देखेंगे तो ये तीन नाम हैं जो हमारी चेतना के आराध्य हैं, राम, कृष्ण, शिव। और तीनों का ही सीधा सीधा संबंध वेदांत से है। श्रीमद् भगवद गीता तो वेदांत की प्रस्थानत्रयी का एक महत्वपूर्ण स्तंभ है ही, उसे उपनिषदों का सार कहते हैं। मुक्तिका उपनिषद में श्री राम क्या कहते हैं उसका भी मैंने उल्लेख किया। इसी तरह वेदांत पूरा हो ही नहीं सकता जब तक उसमें शिवत्व ना आए। कितने ही उपनिषद हैं जो महादेव को समर्पित हैं, जिन्होंने अद्वैत वेदांत को भारत में पक्का खड़ा कर दिया। आदि शंकराचार्य, उनका अगर आप निर्वाण षटकम सुनेंगे तो कहते हैं शिवोहम शिवोहम। तो ये तीनों, राम कृष्ण शिव, तीनों ही बार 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 हमसे आग्रह कर रहे हैं अपनी ऊंचाइयों पर बैठकर, हम नीचे वालों को कह रहे हैं तुम वेदांत की ओर जाओ। और जब आप वेदांत की ओर जाते हो तो आपके भीतर कुछ ऐसा आ जाता है जिसे चोट लग नहीं सकती। आत्मा को कहा जाता है अखंड, आत्मा चोट नहीं खाती। आत्मा को कहा जाता है अजेय, अनयव, जिसके हिस्से नहीं हो सकते, अटूट, जिसको कोई आकर के कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो किया होगा किसी ने, कुछ किया होगा अतीत में। अगर हम सचमुच धार्मिक हैं तो हमारे भीतर एक फौलाद पैदा हो जाता है जो घाव नहीं खाता। बाहर बाहर चोट लग सकती है, भीतर से फिर हम आहत नहीं होंगे। और अगर मैं कहूं कि मैं धार्मिक हूं और अपने भीतर चोट और जख्म लेकर के घूम रहा हूं, तो इसका मतलब है कि अभी मेरे अध्यात्म में गहराई यानी शेष है। देखिए, कोई बाहर से आए, भीतर से आए, कहीं से आए, किसी दूसरे देश से आए, किसी दूसरे द्वीप से आए, या अपने घर के ही भीतर से आए, या वो स्वयं आप भी हो सकते हैं जो अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हो, ये सब हो सकता है। ये संयोगों की बातें होती हैं, संयोगों पर किसी का कोई बस नहीं चलता है। अभी यहाँ पर भूकंप आ जाए, आप भी गिरेंगी, मैं भी गिरूंगा, हम क्या कर सकते हैं भूकंपों का। पर हमारा गिरना हमारी देह का गिरना होना चाहिए। हमें चोट लगे तो सर फट सकता है, कोहनी टूट सकती है, ये सब हो गया, कोई बात नहीं। भीतर हमारे कुछ ऐसा शिवत्व होना चाहिए कि कुछ हो जाए उस पर खरोंच ना आए। और अगर वो नहीं है हमारे भीतर तो हम कहाँ के धार्मिक हो गए? हम कब तक यही कहते रहेंगे कि चोट लग गई, मार खा गए, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, इतिहास है, इतिहास को पकड़ कर बैठे रहेंगे तो।
तो ये वेदांत मार्ग तो बहुत कम लोगों को पता है ना, ये जो आप वेदांत मार्ग जिसका जिक्र कर रहे हैं, लड़ाई तो इस बात की है कि पहले मंदिर आई या फिर मस्जिद।
हाँ जी, वेदांत मार्ग कम लोगों को पत हाँ, वेदांत मार्ग कम लोगों को पता इसीलिए है क्योंकि वो अहंकार को सीधी चुनौती देता है। और बहुत सारे दूसरे हमने ऐसे मार्ग विकसित कर लिए हैं, देखिए, जिनमें अहंकार किसी तरीके से कहीं कोना पा करके सुरक्षित रह जाता है, और कुछ तो ऐसे दूषित मार्ग भी हम आविष्कृत करते रहते हैं जिसमें अहंकार और फूल फूल के मोटा हो जाता है। वेदांत जनमानस में प्रचलित इसीलिए नहीं हो पाता क्योंकि उसके सामने जो हमारी गंदगी, हमारी बीमारी है, जो रोग है हमारा अहंकार, उसको छुपने की जगह नहीं मिलती। तो इसीलिए वेदांत जो है वो फिर आम लोग उसको इतना सीधे सीधे स्वीकार नहीं करते। लेकिन अगर हम भक्ति मार्ग को स्वीकार करते हैं, अभी हम जिन जिन दोहों की चौपाइयों की बात कर रहे हैं, वो सब के सब वेदांत से ही तो आ रहे हैं। तो हम भले ही वेदांत को सीधे सीधे ना स्वीकार करें, लेकिन वेदांत पानी की तरह है। आप जो कुछ भी पिएंगे उसमें पानी मौजूद होता है। आप कुछ भी कहें मैं शरबत पी रहा हूँ, पानी तो वहाँ भी है। और बिना वेदांत के जल के कुछ भी ऐसा बन नहीं सकता जो आपकी प्यास बुझा दे। तो वेदांत तो ले दे के हर जगह है ही मौजूद। अब अब रामचरितमानस की हम इतनी बात करते हैं, पूजनीय ग्रंथ है, राम ब्रह्म परमार्थ रूपा, लो राम ब्रह्म हो गए ना, आ गया वेदांत। तो भले ही आप कहीं भी जाएं, हाँ, तो अब संतों को भी क्या कहा है कि राम, श्री राम के लिए कह रहे हैं कि राम ब्रह्म परमार्थ रूपा अविगत, अविगत अचल अनादि अनूपा, अविगत अलख अनादि अनूपा। और आगे कि सकल विकार रहित गत भेदा। अब अगली, अगला सुनिए क्या कह रहे हैं, कहीं नित नेति निरूप ही वेदा। तो वेदों ने माने वेदांत ने जिनको नेति नेति करके निरूपित करा है वो राम ही तो है। तो आपको राम की ओर भी अगर जाना है तो नेति नेति तो करनी पड़ेगी। अब वो नेति नेति आप सीधे सीधे नहीं करें तो भक्ति मार्ग से कर लें, जैसे भी करना हो करें, पर वेदांत से बच के धार्मिक नहीं हुआ जा सकता। कोई कहे वो धार्मिक है और वेदांत से बच के चलना चाहता है तो असंभव है।
क्योंकि आप पेटा का वो अवार्ड भी पा चुके हैं, most influential vegan of the year, तो आप शाकाहार को प्रचारित प्रसारित करते हैं ताकि धर्म की ओर अग्रसर हुआ जा सके या फिर सेहत की ओर?
ना ना, सेहत तो बनती भी रहेगी, और ऐसी सेहत दो कौड़ी की है जो किसी को नुकसान पहुंचा करके किसी का, किसी का खून पी करके आए। तो मैं सेहत क्या जान भी देने को तैयार हूं अगर उससे किसी का दुख कम होता हो। बात व्यक्तिगत सेहत की नहीं है, बात इसकी है कि आप जो खा पी रहे हो क्या उससे किसी को पीड़ा पहुंच रही है? हाँ, अगर पीड़ा पहुंच रही है तो फिर मैं कर क्या रहा हूं अपनी ज़बान के स्वाद के लिए या अपने आप को पुष्टि देने के लिए? मैं इसको परेशान कर रहा हूं, उसको काट रहा हूं, तरीके तरीके से, जितने तरीकों से हो सकता है कमज़ोरों का शोषण कर रहा हूं। इसलिए मैं कहता हूं शुद्ध शाकाहार की तरफ चलो, क्यों पशुओं को इतना सताते हो?
तो जो लोग मांसाहार का सेवन करते हैं वो धार्मिक नहीं हो सकते हैं, या अगर वो धार्मिक हैं तो वो रामचरितमानस नहीं पढ़ सकते या मंदिर नहीं जा सकते? क्योंकि मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ। जिस दिन ये pran pratishtha का निमंत्रण दिया जा रहा था, बहुत से लोगों ने उसे इसलिए नहीं स्वीकारा क्योंकि उस दिन उन्होंने मांसाहार का सेवन किया था। मतलब ये मैं अपनी आंखों देखी बता रही हूँ। तो क्या वो उचित है, अनुचित है? आपके हिसाब से कहाँ पर लकीर होनी चाहिए?
ये तो बहुत अच्छा करा उन्होंने कि अगर श्री राम का निमंत्रण इसलिए नहीं स्वीकारा क्योंकि वो मांसाहार करते हैं, लेकिन राम का निमंत्रण तो स्वीकारना पड़ेगा ही, Ram Bulawa Bhejiya तो वो तो बुला ही रहे हैं लगातार, निमंत्रण तो स्वीकारना पड़ेगा ही। और निमंत्रण अगर स्वीकारना है तो मांसाहार तो छोड़ना पड़ेगा ही। कब तक मांस को पकड़ के बैठे रहोगे और राम से दूरी बनाए रखोगे? हाँ, ये जितने सब पशु हैं ये उन्हीं के तो हैं ना। अभी हम बात कर रहे थे महादेव शिव की, पशुपति कहते हैं ना उनको, ये सब उनके बच्चे हैं, बहुत प्रिय हैं। जो इनका मांस खाता हो वो धार्मिक कैसे हो सकता है? कोई कैसे कह सकता है मैं धार्मिक हूं और इधर साथ में चिकन चबा रहा है? ये असंभव है, असंभव।
तो वो फिर किसी धार्मिक ग्रंथ को छुए ना,
वो और ज्यादा छुए धार्मिक ग्रंथ को तभी तो चिकन छूटेगा।
वो सुबह रामचरितमानस का पाठ करे,
और ज्यादा पाठ करें, और ज्यादा पाठ करें, तभी तो, तभी तो ये सब छूटेगा उनका।
वो मंदिर जाए
वही मंदिर में बस जाएं,
और सिर्फ मंगलवार को ही ना छोड़े।
वो 24 घंटे अपने घर को ही मंदिर बना लें, क्योंकि मंदिर जब बन जाएगा तो मंदिर में कत्ल नहीं कर पाओगे।
नहीं, कई लोग दिन से जोड़ देते हैं ना, मंगल नहीं खाएंगे, बृहस्पति नहीं खाएंगे, शनिवार नहीं खाएंगे।
ये सब देखिए, हर दिन सच्चाई का दिन है, हर जगह सत्य की है।
आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
कौन सा ऐसा दिन होगा, हाँ, कि जो राम का नहीं होगा? हम्म, राम को मैं यहाँ सत्य से समानार्थी ले रहा हूँ। कौन सा दिन होगा जो राम का नहीं होगा? और कौन सी जगह होगी जहाँ हम कह सकते हैं कि यहाँ सत्य की सत्ता नहीं है? तो मैं कहाँ पर जाकर के कहूँ कि यहाँ कत्ल करूँगा? आप जहाँ भी कर रहे हो वहाँ ही महादेव की गोद है, और आप महादेव की गोद में, पशुपति की गोद में पशु का वध करोगे तो तांडव नहीं झेलोगे क्या फिर?
एक बार फिर से अपनी आस्तिक और नास्तिक वाली बात पर आते हैं, क्योंकि इसको लेकर बड़ी ब-, बहुत बार मतभेद और मनभेद दोनों होते हैं।
हाँ। <laughs> हाँ, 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 हाँ। देखिए, अस्ति और न अस्ति, अस्ति और न अस्ति, तो वास्तव अगर गहरा वास्तविक जो अर्थ है वो आप समझना चाहते हैं तो किसके लिए कहा गया है अस्ति? जो दुनिया हमें प्रतीत होती है, हमारे मन में अनुभव की तरह उठती है, उसके पार है सत्य। जो ये कह दे वो आस्तिक है, और जो कह दे नहीं नहीं, ये जो मेरे मन में चलता रहता है, वो मुझे इंद्रियों से दिखाई सुनाई पड़ता रहता है, इसके पार कुछ नहीं है, कुछ न है, वो नास्तिक है। तो नास्तिक माने वो जो कहता है कि बस यही सच्चाई है, यही सच्चाई है, और जो मैं विचार है, मेरे भावनाएं हैं, जो मेरे मन में चलता है वो सब सच्चाई है, वो नास्तिक है। जो अपने अनुभव के अलावा किसी और यथार्थ को स्वीकार करता ही नहीं, उसको कहते हैं नास्तिक। तो इसीलिए आस्तिक उसको माना जाता है जो वेदांत को स्वीकार करे। आस्तिक की परिभाषा ये नहीं है कि जो ईश्वर में विश्वास रखे। आस्तिकता का विश्वास से कोई संबंध नहीं है और आस्तिकता का ईश्वर से कोई संबंध नहीं है। ये मैं आपको शास्त्रीय परिभाषा बता रहा हूं आस्तिकता और नास्तिकता की। जो वेदांत को माने मात्र वही आस्तिक है, जो वेदांत को समझे मात्र वही आस्तिक है। इसीलिए भारत में जो दर्शन हुए जो वेदों की सर्वोच्चता को स्वीकार नहीं करते थे, उनको हम कहते हैं नास्तिक दर्शन। नास्तिक दर्शन, ठीक है, क्योंकि संबंध वेदांत से है और वेदांत कह रहा है कि देखो ये सब जो तुम्हें दिखाई दे रहा है ना, ये व्यवहार के लिए ठीक है, खाने पीने के लिए ठीक है, कपड़े पहनने के लिए ठीक है, चलने फिरने के लिए ठीक है, पर इसमें तुम आनंद और मुक्ति नहीं पाओगे। आनंद और मुक्ति तब है जब तुम इसके मायावी स्वरूप को समझो, जानने में मुक्ति है। तो इसलिए वेदांत का संबंध आस्तिकता से है। वेदांत कहता है जानो, बोधो अहम, तुम बोध हो, देह नहीं हो, और जो कहे मैं देह मात्र हूं वो नास्तिक है। तो ये आस्तिकता और नास्तिकता की असली परिभाषा है। जो इस भौतिकता में, इस पदार्थ में और इस मानसिकता में कि जो मन में सब चल रहा है, मेंटेशन, जो उसमें ही जीता हो वो नास्तिक है, और जो इन सब की सच्चाई को अब जान गया हो, जिसने माया के स्वरूप को अच्छे से समझ लिया हो ये क्या चीज़ चल रही है पूरी, वो आस्तिक है। ये है नास्तिक और आस्तिक।
इसका मंदिर जाने ना जाने से कोई लेना देना नहीं है। अगर मंदिर जाए तो आस्तिक, ना जाए तो नास्तिक।
अनिवार्य नहीं है। जो व्यक्ति मंदिर में बैठ करके जगत की सच्चाई को जान ले वो आस्तिक है। जो मंदिर जाए और चाहे लाइब्रेरी जाए और चाहे सत्संग में बैठे, उसके बाद भी उसको ना अपना जीवन समझ में आए ना ये जगत समझ में आए, वो घोर नास्तिक है।
जो प्रसाद ग्रहण करे वो आस्तिक है, जो ना ग्रहण करे वो नास्तिक है।
शास्त्र कहते हैं एक ही प्रसाद होता है, हाँ, सत्य से जो ज्ञान प्राप्त होता है, सत्य के सामने समर्पण करके जो ज्ञान प्राप्त होता है, मात्र वही प्रसाद कहलाने का अधिकारी है।
जो तमाम मंदिरों के दर्शन हमारे शास्त्रों में लिखे गए हैं, खासतौर पर मैं बारह ज्योतिर्लिंग की यात्रा का जिक्र करना चाहूँगी। हमारे पुराणों में भी लिखा है कि अगर आपने बारह ज्योतिर्लिंग कर लिए तो आप मोक्ष की प्राप्ति कर लेते हैं। आप इसको सत्य मानते हैं?
मोक्ष का अर्थ होता है स्वयं से मुक्ति। मुक्ति किससे चाहिए होती है अंततः? स्वयं से। अहंकार अपने आप को ही सच्चाई मान करके पकड़े रहता है। मैं अपने आप को ही सच मानना छोड़ दूं, मैं अपने आप को ही जगत का केंद्र मानना छोड़ दूं, यही मोक्ष होता है। तो तमाम मंदिरों, तीर्थों, ज्योतिर्लिंगों आदि में जा करके अगर मुझे पता चल जाए, अगर मुझे ये एक, एक तरह की बिजली कौंध जाए भीतर कि हाँ मेरा होना ही पहला और आखिरी झूठ है, तो मंदिरों में जाना सार्थक हुआ। इसीलिए मंदिर में जाते वक्त सही निष्ठा और सही नीयत होनी चाहिए। वहाँ हम जाएं ही इस दृष्टि से कि क्या यहाँ जाकर के मुझे मेरा और जगत का यथार्थ पता चल सकता है, तो फिर मंदिर में जाना और तीर्थाटन आदि सार्थक हुआ,
वरना नहीं हुआ, किसी भी धाम की यात्रा भी सार्थक नहीं होती।
वरना नहीं हुआ। देखिए, गलत नीयत से कोई भी काम करोगे तो कैसे सार्थक हो जाएगा, ये तो सीधी सी बात है।
तो फिर अलग-अलग, अ, मौकों पर लोग गंगा में डुबकी लगाने सिर्फ इसी उद्देश्य से जाते हैं कि उनके,
देखिए, ज़्यादातर लोगों की ये भी आप अच्छे से जानती हैं कि डुबकी व्यर्थ जाती है।
पर लोगों को मालूम नहीं होता है ना ये आचार्य जी।
लोगों को मालूम इसलिए नहीं होता क्योंकि आपके पास इतना बड़ा मंच है, आप अपने मन से वेदांत का प्रसार करिए तो मालूम चल जाएगा।
तो ये तो लोगों को हमें बहुत लार्ज स्केल पे बताना पड़ेगा कि आपका वहां जाना व्यर्थ है जब तक आपका मन साफ ना हो, जब तक आप अपने तक केंद्रित ना हो।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल, यही काम मैं, मेरी संस्था दिन रात करने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को बताना कि वास्तविक अध्यात्म क्या है, ताकि लोग सच्चे अर्थों में धार्मिक बन सकें और मोक्ष मुक्ति आनंद पा सकें।
और बहुत सारे लोग, अ, दरअसल ये भी जानना चाहते हैं आचार्य जी कि अपने बच्चों में हम किस तरीके से धर्म को उनके अंदर, अ, समाहित करें या फिर बचपन से ही उनके अंदर डालें, अपनी जो विचारधारा है उन तक कितना थोपें या ना थोपें, कैसे उस चीज़ को हम पूर्ण करें।
देखिए, बच्चों के ऊपर सबसे बड़ा एहसान जो करना चाहिए वो ये है कि माता-पिता उनके ऊपर स्वयं को न थोपें। अपनी विचारधारा बच्चों पे आरोपित करना बच्चों के प्रति प्रेम नहीं, क्रूरता का परिचायक है। तो ये तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। कैसे बच्चों की सही परवरिश हो, ये देखो कि क्या है जो उसके मन में घुस करके उसको भीतर से मैला कर रहा है, गंदा भ्रष्ट आदि कर रहा है, बस उसका रास्ता रोको और जो गंदगी भीतर आ गई हो बच्चे को प्रेरित करो कि उस पर सवाल उठाए। हम्म? फिर हमने कहा था ना, ये बच्चा कैसा होता है, स्पंज जैसा होता है, सोखता, तो वो सौ चीज़ें सोख रहा होता है। वो स्कूल जाता है, वहाँ अपने मोहल्ले में, गली, सोसाइटी में, टीवी, मोबाइल, हर जगह से वो चीज़ें देख रहा है और जो देख रहा है वो उसके संस्कार बनते जा रहे हैं। और आमतौर पे जो हम देखते हैं ना, वो हमारे लिए अच्छा नहीं होता, सेहतमंद नहीं होता है। दुनिया बड़ी गड़बड़ जगह है बहुत। एक छोटा बच्चा पैदा होता है, मुझे, मुझे छोटे बच्चों को देख के बड़ी दया आती है, उनके साथ जो हो रहा होता है, बेचारों को बड़ा शोषण हो रहा होता है, हम प्यार के नाम पर पता नहीं क्या कर रहे होते हैं उनके साथ। तो सौ तरह की गंदगियां हम उनके मन में प्रविष्ट करा रहे होते हैं। माँ बाप का कर्तव्य है देखें कि बच्चे के मन में कौन सी ऐसी बातें आ रही हैं जो नहीं आनी चाहिए, और उनको जब उन बातों को भी ज़बरदस्ती निकालने की ज़रूरत नहीं है, बच्चे को ही प्रेरित करें, बेटा आप जो सोच रहे हो ये आपने कहाँ से सुना, आपने जो चीज़ सही मान ली है ये आपने कहाँ से सीखी? अच्छा, अगर ये चीज़ सही है तो उस चीज़ के बारे में आप क्या कहते हो?
अब टीवी पे देख रहे हैं तो कैसे उस पर अंकुश लगाएं?
सबसे पहले तो
और विकार हैं, तरह तरह के विकार इर्द गिर्द भी हैं।
सबसे पहले तो बच्चा अगर घर में है तो टीवी से उसे बहुत बचा के चलना होगा। टीवी पर जो कुछ आ रहा होता है वो खासकर बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, बहुत बचा कर चलना पड़ेगा। देखिए, आज का समय एक अभिभावक होने के लिए बड़ा नाजुक समय है। हम्म? बच्चा आज अगर पैदा हुआ है तो बहुत बड़ी संभावना है कि वो समाज का, व्यर्थ के संस्कारों का और दूषित दुष्प्रचार का गुलाम बन जाएगा। तो आज अगर आपके घर में छोटा बच्चा है तो आपको बहुत बहुत ज़्यादा सतर्कता की ज़रूरत है।
अब आचार्य जी, आप तो रियली दिन भर ऐसे ऐसे उंगली चलती है, उसका कैसे आप रोकेंगे?
क्यों दे रखा है उसके हाथ में, खुद थोड़ी खरीद के लाया।
तो ये तो आजकल के सारे युवाओं पर, बच्चों पर, सभी पर लागू है।
हाँ हाँ, सब पर, सब पर लागू होता है।
अब ये तो अगर आप किसी चीज से वाकिफ नहीं तो कह देंगे आप आउट ऑफ ट्रेंड हैं, आप जो है
साठ साल अस्सी साल वालों पर भी लागू होता है कि फालतू की चीज़ें मत देखो। देखिए, आप जिस चीज़ को जितना देख रहे हो उसको आप सिर्फ देख नहीं रहे, उसको आप बढ़ावा भी दे रहे हो, क्योंकि जो देखा जाएगा वही और आगे बढ़ जाएगा।
हम्म।
आज जो ज़माना है वो तो millions of likes, dislikes, subscribers, TRP, box office collections इनका है ना। तो जहां बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो चीज़ और आगे बढ़ जाएगी, जहां टीआरपी है वही और आगे बढ़ जाएगा, जहां लाइक्स और सब्सक्राइबर्स हैं वो चीज़ आगे बढ़ जाएगी। तो गलत चीज़ को देखना माने गलत चीज़ को प्रोत्साहित करना, बहुत बच के चलना पड़ेगा। और माँ बाप जब खुद बच के चलते हैं ना, तभी वो बच्चे को भी बचा पाते हैं।
अ, आचार्य जी, मेरे मन में एक प्रश्न था, क्योंकि मैं उत्तर भारत के भी कई मंदिरों में गई हूँ, लेकिन जब आप दक्षिण भारत के मंदिरों में जाते हैं, एक सबसे अच्छी चीज़ जो वहाँ पर देखने को मिलती है वो है साफ सफाई, स्वच्छता, और जो ईश्वर से आपको जोड़ती भी है और बेहद करीब लाती है।
स्वच्छता। हाँ,
और उसकी सबसे बड़ी वजह है कि वहाँ पर प्रसाद चढ़ाना या फिर प्रसाद का वितरण न के बराबर होता है। वो चीज़ उत्तर भारत के मंदिरों में क्यों नहीं लागू हो पा रही है, या फिर अगर हम चाहें तो ऐसा क्यों नहीं हो पाता है कि यहाँ के मंदिरों को भी हम स्वच्छ रखें? और प्रधानमंत्री ने तो इस pran pratishtha से पहले कहा भी कि मंदिरों की साफ सफाई करिए, इसे एक अभियान बनाइए, इसे एक मिशन की तरह लीजिए।
देखिए, बात सिर्फ दक्षिण भारत के मंदिरों की नहीं है, ये बात दक्षिण भारत के गांवों और शहरों और सड़कों, हर चीज़ पर लागू होती है, उनके पूरे समाज पर लागू होती है। चूँकि उनके गांव, सड़क और शहर ज़्यादा साफ हैं, इसीलिए फिर उनमें ये भाव भी है कि अपने मंदिरों को भी ज़्यादा साफ रखें। ये भाव पूरे दक्षिण भारत में ही आप पाओगे। आप दक्षिण में आप जितना घूमोगे आप कहोगे असली भारत तो यहाँ वास करता है। हम्म? अ, मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ आपको कहीं भी गंदगी नहीं मिलेगी, वहाँ भी गंदगी देखने को मिल सकती है, तुलनात्मक रूप से कह रहा हूँ। कारण क्या है इसका? कारण है दर्शन का अंतर। उत्तर भारत में जो हमारा दर्शन प्रचलित है, अब अभी ये, अ, यहाँ समय इतना ज़्यादा नहीं है कि मैं वो पूरी बात कर सकूँ, पर जो हमारा उत्तर भारत में दर्शन प्रचलित है ना, जो लोक दर्शन है, जिससे लोक सत्य का निर्माण होता है, वो बहुत ज़्यादा वैयक्तिक हो गया है, पर्सनल, ईगो सेंटर्ड। तो सफाई हम उत्तर भारत में भी रखते हैं, पर अपने घर की रखते हैं, अपने चौके की, रसोई की रखते हैं, अपने देवालय की रखते हैं। तो जो मेरा पूजा घर है वो बहुत साफ है, मेरी रसोई साफ है, और वहां से मैंने सारा कूड़ा निकाल करके क्या करा, मैंने बाहर डाल दिया। तो मैं कहता हूं कि अगर मेरा शरीर चल रहा है तो मुझे किसी और से क्या मतलब पड़ जाता है। हाँ, कौन रिप होए हमें कहानी, मतलब जो मेरा व्यक्तिगत जगत है वो अच्छा रहे, मैं, मेरा परिवार, मेरे परिवार के दो चार लोग, हमारी भलाई होनी चाहिए, और बाकी दुनिया का क्या हो रहा है उसका हमें कुछ पता नहीं। यही कारण है कि जब आप भ्रष्टाचार की भी तुलना करते हो तो उत्तर भारत के राज्यों में ज़्यादा भ्रष्टाचार है दक्षिण भारत की अपेक्षा। भ्रष्टाचार का क्या मतलब होता है? मैं पैसा कहीं से ले आऊंगा अपने घर की बेहतरी के लिए, चाहे बाकी दुनिया भाड़ में जाए। उत्तर भारत में शिक्षा भी कम है और गरीबी ज़्यादा है। उत्तर भारत में जो लिंग अनुपात है वो बहुत ख़राब है दक्षिण की अपेक्षा। यहाँ पे हम इतनी अपनी कन्याओं की भ्रूण हत्या कर देते हैं। तो उत्तर भारत का जो दर्शन ही है ना, वो कहीं फंस गया है व्यक्तिगत स्वार्थ में, और उसको उठाने की बहुत ज़रूरत है, बेहतर करने की बहुत ज़रूरत है। देखिए, जिन लोगों का दर्शन ठीक नहीं रह जाता उनका फिर देश ठीक नहीं रह जाता। देश बचाना है तो दर्शन उठाना पड़ेगा। कर रहे हैं प्रयास।
क्योंकि ईश्वर की बात, आध्यात्म की बात, या आप जगह जगह प्रचार प्रसार भी करते हैं, आपकी नज़र में ईश्वर क्या है?
सत्य। मैं अगर वही सब कुछ सही और सच्चा मानता रहूंगा जो मुझे लगता है कि ठीक है, तो उसका नतीजा होगा अपने प्रति क्रूरता और सबके प्रति हिंसा। हम्म? जो मुझे दिख रहा है वो सच नहीं है, और वो सच नहीं है इसीलिए मुझे ठोकर लगती है। ठीक वैसे जैसे कोहरे में आपको जो दिख रहा होता है वो सच नहीं होता ना, ठीक वैसे जैसे नशे में जो दिख रहा होता है वो सच नहीं होता ना, ठीक वैसे जैसे भावना के उद्वेग में आपको जो विचार आ रहे होते हैं आप थोड़ी देर बाद उस पर पछताते हो ना। तो हमारी पूरी हस्ती ही ऐसी है। हम जो विचार कर रहे हैं, हम जो निर्णय कर रहे हैं, हम जो आशाएं कर रहे हैं, हम जिन बातों पे पछता रहे हैं, वो सब बहुत त्रुटिपूर्ण है, उसमें सब में खोट है।
लेकिन कई बार आचार्य जी सत्य आपको लोगों से दूर ले जाता है। अगर आपके बारे में या मैंने किसी और के बारे में बहुत सत्य बात कह दी, वो आपसे दूर हो जाएगा, वो व्यक्ति, वो आपसे कभी बात नहीं करना चाहेगा। तो ऐसे में आप अकेले ना पड़ जाएं, इसी डर से कई बार लोग सत्य नहीं बोलते।
देखिए, बीमारों के साथ रहकर बीमार हो जाने से बीमारों की मदद तो नहीं हो जाएगी ना।
लोग ज्ञानियों से बहुत दूर भागे हैं तो ज्ञानियों ने क्या किया, उनका पीछा करा है। तुम भागोगे तो हम पीछे पीछे आएंगे। महात्मा बुद्ध बारह साल तक अपना अकेले रहे, तपस्या करते रहे, उसके बाद वो गांव-गांव जाया करते थे। पुराने समय में साधु संत भी आप देखिए तो एक जगह नहीं टिकते थे, वो लोगों के घर-घर जाकर के बात करते थे। लोग उनके पास आए ना आए, फिर वो लोगों के पीछे जाते थे। और कितनी ऐसी कहानियां हैं मैं बताऊं जहां पे चोर घुसे हैं किसी फकीर की कुटिया में और चोर उसका जो भी थोड़ा बहुत कुछ रखा था वो लेके भागे हैं। एक कहानी कहती है कि एक जैन साधक था, जैन फकीर, तो उसके यहाँ पे एक चोर घुसा, अंधेरे में दिखाई नहीं दिया तो एक चप्पल लेके भागा। तो फकीर उसके पीछे पीछे भागा, जैन फकीर है, उसके पीछे भाग रहा है दूसरी चप्पल लेके, कह रहे भाई ये दूसरा भी लेते जाओ। तो संतों साधुओं का तो काम रहा है लोगों का पीछा करना और पीछा कर कर के उनको सच्चाई बताना। तो अकेलेपन की बात नहीं है। संत मालूम है क्या गाते हैं? कहते हैं हमसे बड़ा कौन परिवारी, हाँ, अखिल अखिल जगत दुनिया हमारी, परिवार हमारा जो है, पूरी दुनिया हमारा परिवार है, हमसे बड़ा कौन परिवारी होगा, हम अकेले कैसे हो सकते हैं, इतना बड़ा तो हमारा परिवार है, अकेलेपन की कोई बात ही नहीं। तो शुरू में ऐसा लगेगा कि लोग भाग रहे हैं, लोग भागें तो आप उनके पीछे जाएं, प्यार से बात करें, उनसे कहें देखो ये बात है, थोड़ा इस पे विचार करो, इसी में तुम्हारी भलाई है, सबका इसी में कल्याण है।
भारतीय पौराणिक आख्यान का संदेश युवाओं के बीच किस तरीके से पहुंच सके, इसके लिए आप कैसे लोग,
पुराणों से पहले वेदांत का पहुंचना बहुत ज़रूरी है। देखिए मिथक है पुराणों में और कथाएं हैं, वो कथाओं में जो मर्म है वो नहीं समझ में आएगा अगर वेदांत की कुंजी नहीं है। मैं बार-बार कहा करता हूँ, वेदांत ही वो कुंजी है जिससे सब बोध कथाओं का ताला खुला करता है, और अगर वो कुंजी आपके पास नहीं है तो भारत ने पुराणों के साथ दुर्व्यवहार कर लिया है, उनके अर्थ का बड़ा अनर्थ करा है, क्योंकि वहां तो आपको एक कथा मिल जाएगी और आप जानते ही नहीं हो उस कथा को पढ़ना किस तरीके से, उस कथा को पढ़ने के सूत्र क्या हैं, डिकोडिंग कैसे करनी है उस कथा की, तो आप उस कथा का पता नहीं क्या अर्थ निकाल लोगे। तो आप पुराणों तक जाएं, उससे पहले आवश्यक है कि आपको वेदांत के जो प्रमुख सूत्र हैं वो भली भांति पता हो,
तो आज के दौर में कैसे प्रासंगिक है, इसको आप कैसे बताएंगे कि
क्योंकि हमारा धर्म जो लोक धर्म है वो तो है पौराणिक आज भी ना। लोग जिस धर्म पे चल रहे हैं वो कहाँ से आप, आप जाएं, आप लोगों से बात करें, अगर आप अगर मान लीजिए श्री कृष्ण की बात करें तो आपको पौराणिक कथाएं ही तो सुनाएंगे। लोगों को भले भी पता भी ना हो कि उनका आचरण किसी पुराण से आ रहा है, पर आप पुराण से ही रहा है। भारत का जो प्रचलित धर्म है,
नहीं, लेकिन कई बार अलग-अलग कहानियां जुड़ी होती हैं, एक ही मंदिर से दो तीन कहानियां होती हैं।
हम्म, हाँ,
जैसे रामेश्वरम मंदिर से भी दो कहानियां मुझे याद हैं जो उस मंदिर के बारे में प्रचलित हैं, लेकिन कौन सी कहानी सत्य है ये किसी को भी नहीं मालूम।
सारी कहानियां सत्य हो जाती हैं जब उनको समझने वाली दृष्टि आ जाती है, फिर किसी कहानी में कोई झूठ नहीं रह जाता। अरे भाई, कोई भी कहानी तथ्य थोड़ी ही होती है।
सारी कहानियां एक इशारा होती हैं, इंगित करती हैं, पॉइंटर्स होती हैं। वो आप, अब आप मैं से कहूं, मैं अब आपसे मैं कहूं कि वहां ऊपर शिखर है, उसकी ओर इशारा करिए, करिए जरा सा।
हम्म। वो शिखर।
आपने वो शिखर किया, मैंने ये किया, अब हमारी दोनों की उंगलियां तो अलग-अलग हैं, तो कोई पूछे वो उंगली सच है कि ये उंगली सच है, तो क्या बताएं कौन सी सच है।
हाँ।
दोनों उंगलियां एक ही शिखर की ओर ही तो इशारा कर रही हैं, लेकिन जिसको शिखर का कुछ पता ही नहीं वो रहा शिखर, जिसको शिखर का कुछ पता ही नहीं वो कभी इस उंगली को पकड़ेगा, कभी आपकी उंगली कहेगा तोड़ दो, कभी मेरी उंगली काट देगा। तो इस तरीके से फिर कहानियों के नाम पर फसाद हो जाते हैं।
जो मंदिरों के बाहर अक्सर ताबीज, अंगूठी, कलावा, काला धागा, अलग-अलग चीजें मिलती हैं, वो लोगों की आस्था से कई बार जुड़ जाती हैं। वो कहाँ तक सही है बांधना, पहनना?
एक ही आस्था रखनी चाहिए, मैं बंधन में हूं पर बंधन में रहूंगा नहीं, मैं मुक्त होने के लिए पैदा हुआ हूं और जान लगा दूंगा इस संघर्ष में, और इसके आगे किसी आस्था की जरूरत विशेष है नहीं।
हम्म। नहीं है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, और, अ, जोरदार तालियां हो जाएं, क्योंकि, अ, वेदांत और उसका प्रचार प्रसार ये आपके लिए हमेशा से ही एक बड़ा और कठिन कार्य है, और कैसे वो घर घर पहुंचे, युवाओं तक पहुंचे, उसके लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।